stocks में खबरों के दम पर खासा एक्शन देखने को मिल रहा है। बहुत सारे अहम ट्रिगर्स हैं और आज मेरे साथ StockInNews की पूरी लिस्ट लेकर मेरे सहयोगी अरमान नाहर जुड़ चुके हैं। आपको बता दूं, अरमान आज पहली बार हमारे साथ पावर ब्रेकफास्ट में अपने टेलीविजन आप कह सकते हैं डेब्यू भी कर रहे हैं साथ में। सो अरमान, पहले तो बधाइयां आपको, गुड मॉर्निंग। अब बताइए आपकी StockInNews की लिस्ट में क्या क्या है।
Good morning, thanks a lot. अगर जैसे जैसे कि जो ट्रिगर्स हैं उसमें ट्रिगर्स में सबसे पहले है असेंबली इलेक्शंस 2022, जहां पे पांच राज्यों के आज नतीजे आएंगे। JSPL है जिसमें आज बोर्ड मीटिंग है अंतरिम डिविडेंड पर। दो कंपनियों की एक्स डेट है जिसमें EID पेरी है जिसमें इंटरिम डिविडेंड है 5.5 का, और BCL Industries है जहां पे वन इस टू टेन का एक Stock स्प्लिट है। अगर ग्लोबल की बात करें तो वहां पे यूएस फेड का इन्फ्लेशन डेटा आने वाला है। और अगर अब मैं खबरों पे जाऊं तो खबरों में पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस है जहां पे बोर्ड से बोर्ड से कंपनी को राइट इश्यू के जरिए ढाई हजार करोड़ जुटाने की मंजूरी मिल चुकी है। L&T Finance है जहां पे सीसीआई से L&T AMC के अधिग्रहण को मंजूरी मिली है। एचएसबीसी एएमसी ने L&T AMC को इस तरह खरीदा है। Jindal Stainless हिसार में एक खबर है जहां पे एरोस्पेस उद्योग में अंतर्राष्ट्रीय सर्टिफिकेट मिला है और इस सर्टिफिकेट के चलते कंपनी अब ग्लोबल एविएशन, डिफेंस और स्पेस मार्केट को कैटर कर सकती है। खबर है अरविंद लिमिटेड में जहां पर अंकुर यूनिट में फिर से कामकाज शुरू हो गया है। और आपको बता दूं मैं, ये जो अंकुर यूनिट है उसका टोटल रेवेन्यू का 5% एफ आई ट्वेंटी वन में इससे आता है और इबिटा का लगभग 6% टोटल इबिटा जो अंकुर यूनिट से आता है। खबर है ग्यूफिक बायोसाइंस में जहां पे कैंसर इम्यूनोथेरेपी ट्रीटमेंट के लिए कंपनी ने एक ऑस्ट्रेलियन बेस्ड सिल्वैक्स कंपनी है उसके साथ रिसर्च और कोलैबोरेशन का करार किया है और इस करार के चलते अब कंपनी को सिल्वैक्स की इम्यूनोथेरेपी के लिए भारत में एक्सक्लूसिव राइट मिला है। कुछ दो प्रमोटर्स एक्शंस हैं जिसमें एक कैमलिन फाइन साइंस है जिसमें प्रमोटर्स ने 1 करोड़ शेयर खरीदे हैं और ये शेयर्स जो खरीदे हैं वो प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट के जरिए ट्वेंटी थर्ड फेब को खरीदे गए हैं। खबर है प्रमोटर एक्शन है लॉयड्स मेटल्स एंड एनर्जी में जहां पे प्रमोटर ने 67.5 लाख शेयर्स खरीदे हैं और ये ओपन मार्केट के जरिए प्रमोटर्स ने 9 मार्च को खरीदे हैं।
ओके, चलिए Armaan, thank you so much हमारे साथ जुड़ने के लिए और वो बहुत ही महत्वपूर्ण ट्रिगर्स दर्शकों के सामने रखने के लिए, बताने के लिए कि खबरों के दम पर कहां-कहां एक्शन देखने को मिलेगा।